नमस्कार, बहुत स्वागत है। देख रहे हैं आप लोग ज्योतिष ज़रा हट के, मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. जीवन में कुछ करते करते काम का रुक जाना, काम का बंध जाना, किसी ने रोक दिया, वहीं पे बांध दिया। शादी हुई, बच्चा नहीं हो रहा है, नौकरी लगी, प्रमोशन नहीं हो रहा, रुक गया, रुक गया। मकान बन रहा था, लिंटर नहीं पड़ा, रुक गया। छत लद गई, सफाई नहीं हो पाया, प्लास्टर नहीं हो पाया। जमीन ले रहे थे, आधा पैसा दिए, आधा पैसा दे ही नहीं पा रहे, नौकरी छूट गई। हाँ, होते होते रुक जाता, ब्याह नहीं हो रहा है। मतलब बंधन योग। बंधन योग कैसे घटित होता है, ध्यान दीजिएगा। बंधन योग स्पष्ट है। कुंडली का लग्न और लग्नेश, ओनली टू प्लैनेट्स, लग्न और लग्नेश छठे और बारहवें से संबंध बना लें, सिक्स हाउस और ट्वेल्थ हाउस से संबंध बना लें, लग्न और लग्नेश, बहुत बुरा योग होता है। यही बंधन योग कहलाता है। आपके काम को, बरकत को, उन्नति को, प्रोग्रेस को किसी ने अवरोधित कर लिया है, रोक लिया है, बांध लिया है। स्पष्ट योग है, बहुत क्लियर योग है, कोई भी देख सकता है कुंडली में। लग्न लग्नेश का संबंध छठे और छठे के स्वामी बारहवें या बारहवें के स्वामी के साथ हो जाए तो बंधन योग बन जाता है। आज हम आपको इसी बंधन योग से मुक्त होने का रास्ता सुझाएंगे। कैसे? उड़द के दानों का अनुभूत प्रयोग, ऐसा प्रयोग जो आजमाया हुआ है, बहुत ध्यान से समझिएगा। तंत्र है ये, महातंत्र है ये। यह प्रयोग वर्ष में बारह बार किया जा सकता है, सिर्फ अमावस्या के दिन। और अमावस्या भी कब? जब रात में पड़े अमावस्या तिथि, ये नहीं कि उदया तिथि। मान लीजिए आज दोपहर तक चतुर्दशी है, फिर अमावस्या लग गया रात में, लेकिन अमावस्या तिथि कल देगा, लेकिन रात में अमावस्या मिल रहा है तो चतुर्दशी की रात ही करना है। मतलब जब आप इस प्रयोग को करें उस रात अमावस होना ही चाहिए। शनि अमावस, सोमवती अमावस, भौमवती अमावस, सोमवार की अमावस की रात, मंगलवार की अमावस की रात, शनिवार की अमावस की रात, हंड्रेड परसेंट सफल होगा प्रयोग।
क्या है प्रयोग, ध्यान से समझें। इस प्रयोग को आप वर्बली किसी को बताएंगे लाभ नहीं देगा, वीडियो को शेयर करना पड़ेगा, बस यही एक शर्त है। क्यों? क्योंकि बताने पर तीन का वो स्थान आ जाता है, एक हम, एक आप और एक जो जान रहा है, तो नहीं सूट करेगा। आप वीडियो ट्रांसफ़र कर सकते हैं, सुना सकते हैं, तो सुनाने में डायरेक्ट हमसे जो सुनेगा लाभ करेगा। सात दाने साबुत उड़द के ले लें, काले उड़द साबुत, सेवन दाना, हल्का सा उस पर काजल लगा दीजिए सभी दानों पर, और एक काले कपड़े में छोटी सी पोटली बनेगी सात दाने की, छोटी सी पोटली बनाकर काले धागे से बांध दीजिए। अमावस की रात इसे अपने कमर में करधन की तरह बांध लीजिए। अमावस की रात सो जाइए, सुबह उठिए, इसको खोलिए और खोल कर ले जाकर घर के दूर कहीं पेड़ के नीचे डाल दीजिए। पीपल का पेड़ मिले तो शुभ, नहीं तो किसी भी पेड़ के नीचे डाल दीजिए, दूर ले जाना घर से। और जब बांधिएगा धागा तो ऐसे बांधिएगा कि पोटली आपके नाभि पर आके लटके, ऐसे जैसे एक धागा लीजिए, बीच में पोटली, किनारे बांधेंगे तो नाभि पास नहीं आ पाएगा, तो बीच में पोटली के वही धागा बांधिए, पोटली ये बीच में आ गई, अब उसको ले जाके पीछे गांठ लगा दीजिए, सो जाइए। सुबह उठिए, फ्रेश हो, होने से पहले खोल लीजिए, बाथरूम जाने से पहले खोल लीजिए और कहीं बालकनी उलकनी में रख दीजिए। बहुत निगेटिविटी इकट्ठा किया है इसने, पोटली ने। और ले जा कर के फिर इसे कहीं बहुत दूर, पंद्रह बीस किलोमीटर दूर ले जाइए और किसी पेड़ के नीचे डाल दीजिए। अगर पीपल का मिल जाए तो बहुत अच्छा है। ध्यान दीजिए उस पेड़ के नीचे ज़्यादा लोग आने जाने वाले ना हो, निर्जन स्थान का पीपल हो, शुभ होगा। हो सकता है कि अगर आप आने जाने वाले जगहों, मतलब किसी का पैर वैर इस पर पड़ जाए तो कुछ निगेटिव इम्पैक्ट कर सकता है, इसलिए इसे कहीं निर्जन जगह पे ले जाइए। इसको गाड़ना नहीं है। बहुत लोग सोचें कि मिट्टी खोद के गाड़ देना, वो शुभ नहीं होगा। कर लीजिए, बहुत बड़ा तंत्र है ये और मेरा आजमाया हुआ है, मेरा प्रयोग किया हुआ है, सैकड़ों लोग को बताया हुआ है। जरूर आपका बंधन खुलेगा, कोख बंधन, विवाह बंधन, दुकान बंधन, धन बंधन, जो भी बंधन है, जहां अवरोध है जीवन में, लग्न और छठे का संबंध है, लग्न और बारहवें का संबंध है, तो मुक्ति जरूर मिलेगी, भरोसा रखिए। नो पत्थर, नो नॉनवेज। मेरा कोई भी प्रयोग करने से पहले आपको उंगलियों को बिल्कुल खाली करना पड़ेगा और नॉनवेज हमेशा के लिए छोड़ना पड़ेगा। अगर नॉनवेज खाते हुए आपने प्रयोग किया और असर नहीं होता है तो मैं जिम्मेदार नहीं हूँ। Thank you. Share जरूर करिएगा। कर भला हो भला। नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।
नमस्कार, बहुत बड़े छूट के साथ जानकारी देने हम आप लोगों के समक्ष उपस्थित हुए हैं। इक्यावन सौ रुपए में तीन कुंडली दिखा सकते हैं। यह छूट 1 मई 2021 से लेकर 15 मई 2021 के बीच में ही वैलिड है। आप अगर 1 मई से 15 मई के बीच कभी भी इक्यावन सौ रुपये हमारे नक्षत्र 27 मीडिया प्राइवेट लिमिटेड के अकाउंट में जमा करते हैं तो जमा करने के बाद आप एलिजिबल हो जाते हैं, योग्य हो जाते हैं तीन कुंडली दिखाने के। एक परिवार के तीन कुंडली आप दिखा सकते हैं। अधिक और विस्तृत जानकारी के लिए nine five six zero double four seven triple zero, nine nine one zero two nine one eight five zero और nine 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 zero two four zero nine nine पर अभी व्हाट्सअप करिए। समर डिस्काउंट, ये स्पेशल डिस्काउंट है। कोरोना के समय में घर बैठे पॉजिटिव रहते हुए तीन कुंडली दिखाने का अद्भुत मौका है। 15 मई के बाद यही तीन कुंडली आप 10,500 में दिखा पाते। तो है ना ये फायदे का सौदा। भाई घर में बैठे हैं, आपके पास समय ही समय है, तो जानिए विस्तार से अपने अपनों के बारे में कि कैसे भविष्य को संवारा जाए। और ये भी जान सकते हैं कि कहीं आप कोविड के शिकार तो नहीं हो सकते। राम राम राम, भगवान क्षमा करे, कोई ना हो, सब बचें, अपनों के साथ रहें, सुरक्षित रहें और ज्योतिष विज्ञान का विशेष लाभ लें। Thank you.